हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन Rejunex कैप्सूल के बारे में। जी हाँ, ये जो Rejunex कैप्सूल है ना, एक ऐसी कैप्सूल होती है जब किसी के बॉडी में विटामिन सी की डिफिशियंसी हो जाती है, विटामिन ई की डिफिशियंसी हो जाती है और उसके कारण जो आपके सिम्टम बॉडी में देखने को मिलते हैं उस सिम्टम को दूर करना और विटामिन सी की कमी को दूर करने के लिए उनके सिम्टम से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है उससे लड़ने के लिए ये Rejunex कैप्सूल डॉक्टर के द्वारा दी जाती है और इसका बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिलता है। तो आज हम जानेंगे इस Rejunex कैप्सूल के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या क्या चीज़ें मिली हुई होती है, इसका उपयोग कहाँ कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस कैप्सूल की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, Rejunex कैप्सूल के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात करें ना तो भैया दो चीज मिली होगी, क्या क्या, मिथिल कोबालामिन और अल्फा लिपोइक एसिड, ये दोनों कंटेंट इस Rejunex कैप्सूल के अंदर मेन मिला होगा। सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होती है और भैया इंटास फार्मास्यूटिकल लिमिटेड उसको बनाते हैं, जो कि बहुत ही मानी जानी फार्मा कंपनी है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और एक स्ट्रिप में टोटल 10 टैबलेट आएगी, जिसकी कीमत लगभग सौ रुपये के आसपास मिल जाती है। बात करेंगे यूजेस की, तो जैसा कि मैंने बताया ये जो Rejunex कैप्सूल है ना, एक तरीके का हेल्थ सप्लीमेंट है। हेल्थ सप्लीमेंट है जो कि आपके बॉडी में विटामिन ई और विटामिन सी की जब कमी होती है तो अलग-अलग सिम्टम होते हैं, उसी सिम्टम को ठीक करने के लिए दी जाती है। अब वो सिम्टम जैसे आपका क्या हो सकता है, विटामिन सी की कमी है बॉडी में और विटामिन ई की कमी है, इजी ब्रीथिंग, नोज ब्लीडिंग है ना, गैस्ट्रिक डिसऑर्डर आ गया, खून की कमी हो गई, अलग-अलग जितने भी आपके hair loss, cancer, blindness, anaemia, उन सभी समस्याओं में इस Rejunex कैप्सूल को आप ले सकते हो और इसका बेहतरीन असर भी देखने को मिलेगा। फिर अगर हम बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है, तो जैसा कि मैंने बताया इसमें टोटल दो कंटेंट मिले हैं, दोनों का अपना अपना रोल होता है। एक एक करके बात करेंगे तो जो अल्फा लिपोइक एसिड है ना, वो आपके बॉडी में सेल डैमेज को होने से बचाने का काम करता है। अब भैया सेल डैमेज होने से बचाएगा तो सेल डैमेज नहीं होगी और आपका बॉडी का हर एक पार्ट, हर एक टिश्यू, हर एक ऑर्गन प्रॉपरली फंक्शन करेगा। तो भैया ये विटामिन के लेवल को भी रिस्टोर करेगी और जैसे विटामिन ई है, विटामिन सी है, उसके लेवल को बॉडी में रिस्टोर करेगी और सेल डैमेज से बॉडी को बचाने का काम अल्फा लिपोइक एसिड कर दिया। वहीं पे मेथिल कोबालामिन की बात कर ले, एक तरीके से विटामिन बी ट्वेल्व होता है जो कि आपके बॉडी में खून को बनाने के लिए रेड ब्लड सेल आरबीसी के फॉर्मेशन में मेथिल कोबालामिन का बहुत ही अच्छा और बेहतरीन रोल हो जाएगा। तो ये दोनों इस तरीके से मिलकर के काम करते हैं। फिर बात करेंगे डायरेक्शन फॉर यूज, कैसे यूज करना है। कोशिश कीजिए एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लीजिए, क्योंकि डॉक्टर हमेशा आपकी कंडीशन के हिसाब से डोज बताते हैं। डॉक्टर की सलाह के बाद कोई भी दवा खाना उचित रहता है। खुद से खा रहे हो तो मैक्सिमम एक से दो टैबलेट पर डे खाना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं खाना।
फिर अगर हम बात करेंगे प्रिकॉशन, क्या सावधानी रखनी है, तो भैया इसे कूल प्लेस में, ड्राई प्लेस में, डायरेक्ट सनलाइट से दूर रखना चाहिए। जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से बार बार ज़्यादा नहीं खाना चाहिए और बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें। इस्तेमाल करने से पहले लेबल का डायरेक्शन अच्छे से जरूर पढ़ना चाहिए। फिर अगर हम बात करेंगे साइड इफेक्ट, देखिए साइड इफेक्ट कब होगा, जब आपने डॉक्टरी सलाह नहीं ली, आपने बहुत ज़्यादा ओवरडोज ले लिया या आपको सूट नहीं किया, तो थोड़ा बहुत आपके बॉडी में इचिंग, नोजिया, वोमिटिंग ये सब तो कॉमन है ही है, रैशेज हो सकता है जिसे सूट नहीं किया, तो ये कुछ ऐसे कॉमन साइड इफेक्ट है। बाकी एक बार डॉक्टरी सलाह लोगे तो ज़्यादा ज़रूरी है। आखिर इस्तेमाल करने से पहले आपको प्रिकॉशन ध्यान देना है, कैसे इस्तेमाल करना है ये भी बताया, काम करने का तरीका बताया, कहाँ कहाँ यूज़ होती है, कितने की आती है, कौन सी कंपनी बनाती है, मतलब इस Rejunex कैप्सूल के बारे में हमने आपको संपूर्ण जानकारी दी। उम्मीद होगी इसकी जानकारी हेल्पफुल रही होगी। इसी तरीके से ढेरों टैबलेट, कैप्सूल, ऑइंटमेंट, जेल सबकी जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। चैनल पे बने हुए प्लेलिस्ट को विजिट कीजिएगा। आप कहाँ से किस जिले से वीडियो देख रहे हो उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much, all the very best.